मूवी की शुरुआत 1985 के सीन से होती है, जहां गैम्बल फैमिली में एक बेबी सीटर आती है to baby sit their kid. फिर जब वो वहां जाती है, उसे एक मॉन्स्टर देखने मिलती है जो गैम्बल फैमिली की बच्ची को खा रही होती है। और जब वो वहां से बाहर निकलने जाती है तो मिस्टर गैम्बल बेसमेंट के दरवाजे बंद कर देते हैं और उस बेबी सीटर को भी वो मॉन्स्टर खा जाती है। फिर हमें बेसमेंट के डोर पर एक सिंबल देखने मिलता है। और अब हमारी मेन कहानी प्रेजेंट ईयर्स में शिफ्ट हो जाती है, जहां पर एक बेन नाम का टीन अपने फादर लियाम के साथ रहने आया होता है। वहीं बेन के पेरेंट्स का भी डाइवोर्स चल रहा होता है। बेन लियान के मैरीना में काम करने लगता है, जहां उसकी मुलाकात मेलोनी नाम की एक लड़की से होती है और उनकी अच्छी फ्रेंडशिप हो जाती है। वहीं बेन लियान को एक औरत के साथ देख लेता है जिसका नाम सारा होता है और लियान उसे डेट कर रहा होता है। वहीं दूसरे तरफ हमें लियान की नेबर एबी देखने मिलती है, जो अपने बड़े बेटे डायलन के साथ फॉरेस्ट में आई होती है। वहीं डिलॉन को फॉरेस्ट के ट्रीज में अजीब सिंबल मिलते हैं, ठीक जैसे जैसे हमने गैम्बल फैमिली के डोर पर देखा था। और डिलन को फॉरेस्ट में एबी की आवाज़ सुनाई देती है जो एक ट्री से आ रही होती है। पहले तो वो आवाज़ डिलॉन को प्यार से ट्री के होल में बुलाती है, फिर गुस्से से। उतने में ही एबी वहां आ जाती है और वो दोनों घर के लिए निकल जाते हैं। फिर एबी घर में आती है जहां उसका हस्बैंड सैम और छोटा बेटा भी होता है। फिर हमें देखने मिलते हैं कि एबी ने उसकी कार में एक डियर रखा होता है। एक्चुअली घर लौटते समय वो डियर एबी की कार से टकरा गया था, तो एबी उसे साथ ले आ जाती है क्योंकि वो एक फ्रेश मीट होता है। फिर एबी उस डियर को काटती है जिससे उसके ऑर्गन्स निकल के बाहर आ जाते हैं, लेकिन वो सब सड़े हुए होते हैं। ये देख के एबी घर के अंदर चली जाती है और फिर व्यूवर्स देखते हैं कि उस डियर से वही मॉन्स्टर निकल के बाहर आ जाती है। उस रात बेन को बाहर से आवाज़ें आती है और वो बाहर जाकर देखता है। तभी हम देखते हैं कि बेन एक होल में देख रहा होता है और वो क्रिएचर उसके पीछे होती है। उतने में ही लियान उसे घर में बुला देता है। फिर दूसरे दिन एबी को भी वही होल मिलता है जो बेन ने देखा होता है और उसके आसपास के सारे फ्लावर्स मुरझा गए होते हैं। फिर जब एबी अपने छोटे बेटे के क्रैब में देखती है तो उसे वहां पर लकड़ियां मिलती है। फिर वो क्रिएचर वहां आ जाती है और एबी को खींचकर अपने साथ ले जाती है। फिर शाम को लियान की डेट सारा आने वाली होती है, इसलिए वो जानबूझकर उस शाम उसे अवॉइड करने के लिए मेलोनी के साथ एक पार्टी में चला जाता है। बेन शाम को घर लेट आता है, तभी वो देखता है कि एबी एक बच्चे को पकड़कर फॉरेस्ट की तरफ ले जा रही होती है। बेन एबी को आवाज़ देता है।
उतने में ही वहाँ लियान आ जाता है जो बेन को ढूंढ रहा होता है और फिर उन दोनों में एक आर्ग्यूमेंट होता है जिसे सारा सुन लेती है। फिर नेक्स्ट डे बेन डिलॉन से दोस्ती करता है और उसी शाम वो सारा से माफ़ी भी मांगता है और सारा से वो लिफ्ट मांगता है क्योंकि लियान को आज आने में लेट होने वाला था। फिर जब वो घर आता है तो उसे उसके रूम में डिलॉन मिलता है जो एबी से डर के छुपा हुआ था क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंज बिहेव कर रही थी। वहीं एबी बेन के घर आ जाती है डिलॉन के बारे में पूछने के लिए, लेकिन बेन उसे झूठ बोलता है तो एबी उसे डराने की कोशिश करती है। उतने में ही टाई वहाँ आ जाता है और उसकी आवाज़ सुनकर डिलॉन नीचे आ जाता है। फिर वही एक सीन में हम एबी को काफ़ी स्ट्रेंज बिहेव करते हुए देखते हैं, जिसे हमें पता चल जाता है कि वो पोजेस्ड हो चुकी है। फिर अगले ही दिन बेन उठता है, वो लेट हो चुका होता है तो वो तुरंत मैरीना की ओर निकल जाता है, लेकिन वहाँ उसे डिलॉन नहीं मिलता। फिर वो घर जाके टाई से पूछता है तो टाई उसे कहता है कि उसका कोई बेटा है ही नहीं। ये सुनकर बेन काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है। वो टाई के डोर पर भी वही सिंबल देखता है जो डिलॉन ने ट्री पर देखा था। बेन उस सिंबल की एक पिक लेता है और वो उसे इंटरनेट पर सर्च करता है। वहीं पर उसे कुछ मिथ्स मिलते हैं कि ये एक विच है जो बच्चों को अपने साथ ले जाती है। अब बेन टाई के घर पर नज़र रखने लगता है। वहीं टाई के सेल में उसे कुछ अजीब चीज़ें भी मिलती है। वही सब वो अपने दोस्त मेलानी को बताता है तो फिर मेलानी जाकर एक नोट एबी और टाई के घर में छोड़ देती है। फिर बेन अपने घर के बाहर सॉल्ट का सर्कल बनाता है। वही एबी टाई के कान में एक स्पेल बोलती है जिससे उसके कान में ब्लीडिंग होना शुरू होती है। फिर हम एबी को देखते हैं जिसकी बॉडी सड़ती जा रही होती है। फिर नेक्स्ट डे जब मेलानी ऑफिस को बंद करके जा रही होती है तभी वो क्रिएचर उसके पीछे आती है और मेलानी की फैमिली की एक फोटो ले जाती है।
फिर नेक्स्ट डे बेन
बेन चुपके से टाई का सेलुलर चेक करता है जहां उसे एक अजीब सा स्केलेटन और टाई की फैमिली फोटो भी मिलती है। साथ ही साथ उसे मेलानी की फैमिली फोटो देखने मिलती है जिस पर मेलानी के फेस क्रैश्ड होते हैं। तो वो तुरंत मेलानी को कॉल करता है और जब वो मेलानी को उसकी बहन लिली के बारे में पूछता है तो वो भी सेम कहती है कि उसकी कोई बहन है ही नहीं। बेन लिली को ढूंढने के लिए निकल जाता है। फिर बेन को एबी और लिली फॉरेस्ट के ओर जाते हुए दिखाई देते हैं। बेन भी उनके पीछे फॉरेस्ट में पहुंच जाता है। वहां पर वो क्रिएचर लिली को ट्री के अंदर ले जा रही होती है। बेन लिली को बचाने की कोशिश करता है लेकिन वो नाकामयाब होता है। बेन के घर पुलिस आ चुकी थी जो लियान से बात कर रही होती है। बेन की हरकतों की वजह से उस पर उसके नेबर्स ने कंप्लेंट डाल दी थी, लेकिन सबूत ना होने के कारण उसे छोड़ दिया जाता है। बेन जब घर के अंदर किचन में देखता है तो उसे वहाँ सारा मिलती है, लेकिन जब उसके आसपास देखता है तो उसके आसपास के फ्लावर्स मुरझा चुके होते हैं। बेन समझ जाता है कि ये सारा नहीं बल्कि वो क्रिएचर है। बेन सारा का हाथ तोड़ देता है, लेकिन उतने में ही लियान वहाँ आ जाता है और बेन को पुलिस के हवाले कर देता है।
सारा पुलिस के कान में वही स्पेल्स बोलती है जो वो टाई के कान में बोल रही थी। पुलिस अब सारा के कंट्रोल में आ चुकी थी तो वो बेन को ले जाती है और पुलिस के कान से ब्लीडिंग हो रही थी। तभी वो ऑफिसर बेन को बीच के वहाँ ले जाता है और उसे पानी में डुबोकर मारने की कोशिश करता है। एक लोकल डॉग आकर उसे बाइट कर लेता है और उसे रियलाइज होता है कि वो पोजेस्ड हो चुका है, इसलिए वो ऑफिसर खुद को ही शूट कर देता है। दूसरी ओर लियान एबी के सेल में जाकर चेक करता है तो वहाँ उसे एबी की बॉडी देखने मिलती है, साथ ही साथ उसे टाई की बॉडी भी मिलती है और कुछ फोटोज मिलते हैं। उतने में ही सारा लियान पर अटैक कर देती है, लेकिन तभी बेन वहाँ आ जाता है और सारा को शूट कर देता है और लियान को बचा देता है और उसे लेकर बाहर निकल जाता है। लेकिन तभी कुछ देर बाद वो क्रिएचर सारा की स्किन को फाड़ कर बाहर निकल जाता है और खुद को रिवील कर देता है व्यूवर्स के सामने। तभी वहाँ आग लग जाती है। फिर बेन को याद आता है कि उसका एक भाई नेथन भी उसके साथ आया था। फिर वो उसे समझ आता है कि ये क्रिएचर ने उसकी भी मेमोरी इरेज कर दी थी। फिर बेन अपने घर से सॉल्ट और एक रोप लेकर मेलोनी के साथ उसी जंगल में उस ट्री के पास अपने भाई नेथन को लेने जाता है। वहीं वो मेलोनी को बाहर रहने के लिए बोलता है रोप पकड़ के, और वो खुद अंदर जाता है उस ट्री के। वहीं वो नेथन को ढूंढने में कामयाब हो जाता है और वो फिर से लिली को ढूंढने के लिए जाता है। वहीं वो उस विच को डेलन को खाते हुए देखता है और वो विच उस पर अटैक करने के लिए आ जाती है, लेकिन लिली उस विच को डिस्ट्रैक्ट कर देती है और बेन उसे चकमा देकर लिली के साथ बाहर आ जाता है। लेकिन वो विच बेन का पाँव पकड़ लेती है। उतने में ही लियान वहां आ जाता है और वो अपनी कार को उस ट्री से कैश करवा देता है, जिसके कारण वहां पर ब्लास्ट हो जाता है और सबको लगता है कि वो क्रिएचर उस ब्लास्ट में मर चुकी है। फिर कुछ समय बाद बेन अपने भाई निदान के साथ वापस जा रहा होता है। तभी तभी मराइना में उसे मेलोनी मिलती है। वो उसे बाय बोलने आया होता है और मेलोनी उसे एक फ्लावर देती है। बेन जब कार में होता है वो उस फ्लावर को स्मेल करता है तो उसे पता लगता है कि ये फ्लावर फेक है। वहीं एंड में हम देखते हैं मेलोनी को कुछ बच्चों के साथ बोट में और वो एक इविल स्माइल देती है और यहीं पर मूवी का दी एंड हो जाता है। गाइस, एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।